Apart from naming anybody, किसी का नाम नहीं भी ले, सपा कांग्रेस this that, तब भी गठबंधन का कुछ मूल धर्म होता है। आप जिसको जोड़ना है गठबंधन को, उसकी जी बात, जैसे जो बात कही अंत में मनोज यादव ने, वो बात गठबंधन के मूल धर्म में आती है। मान लीजिए संजय निषाद को इतना नहीं भी भाजपा करती क्या, तो भी संजय निषाद क्या करते? वो तो सरकार बना नहीं लेते क्या, फिर भी वो भाजपा के साथ खड़े होते, या अपना दल के लिए कह देते कि भाई कोई एक रहेगा, दो नहीं रह सकते। अभी तीन दिन के भीतर ओम प्रकाश राजभर शपथ लेने वाले हैं, दारा सिंह शपथ लेने वाले हैं। मान लो नहीं बना मंत्री तो क्या वो चुनाव हरवा देंगे? नहीं ना भाई, राजभर विपरीत गठबंधन में थे तब भी भाजपा ने सरकार बना ली। लेकिन वो होता है एक भरोसा देना, इससे सीखना चाहिए। कांग्रेस के साथ ये पुरानी शिकायत है, कांग्रेस को बुरा नहीं मानना चाहिए, ये पुरानी शिकायत है कि आप वक्त पर भले ही थोड़ा बहुत झुक भी जाओ, जैसे वक्त निकलता है फिर आप कहते हो हां बाहर वेटिंग में बैठाओ, अभी हमने बात करेंगे। वो जो आपने शरद पवार की बात कही, रत्नाकर भाई ने कहा वो देश के बड़े नेता, हाँ उन्होंने रत्नाकर भाई का वो जो कह रहे वही सत्य है, चलो ठीक है, हालांकि आप नहीं मानते हो, वो वो अडानी को ठीक बता रहे, आप उन, उस बात को सच नहीं मान रहे, लेकिन चलो मान लेते। तो शरद पवार ने ही कहा था कि कांग्रेस का मिजाज उस जमींदार जैसा है जो ये मानने को तैयार नहीं कि अब ना खेत बचे ना महल हवेली बची। क्या वो फ्यूडल टेम्परामेंट में है, बोले ना बाबू साहब, क्या बोले मैं को बुलाओ, मैं को सुनने को तैयार नहीं। वो कह रहा भाई क्यों हो आप, कौन हो? लोग कह भी रहे चाचा आप जमींदारी चली गई, वो मान ही नहीं रहे। ये शरद पवार ने कहा था, मैंने नहीं। इसलिए अच्छा लगे तो धन्यवाद भी उन्हें दीजिए, बुरा लगे तो आलोचना भी पवार साहब की करिए। आप ही ने कहा बड़े बूढ़े नेता हैं, वो देश को अच्छे से जानते हैं, इसलिए उन्होंने कहा। राज्य सबसे आ, आ, आदर्श स्थिति वो होती है जो जिस राज्य में महत्वपूर्ण शक्ति है वही निर्णायक होगा। अब मान लीजिए जयंत चौधरी कहें कि उत्तर प्रदेश में हम मुखिया बनेंगे तो कैसे बनेंगे? आपकी उतनी ही स्थिति ही नहीं, कांग्रेस भी नहीं बन सकती। एक सौ पच्चीस साल का इतिहास बता के आप आज उत्तर प्रदेश में लीडर नहीं बन सकते ना गठबंधन के। और मान लीजिए एक वर्स्ट सिचुएशन, आप akhilesh yadav ड्रॉप भी हो जाएं, अलग हो जाएं, अपने मन से हो जाएं या आप कर दो, आप बसपा के साथ भी जाओ तो akhilesh yadav से ज्यादा हार्ड बार्गेनर मायावती जी हैं, ये भी जान लीजिए। क्या ये मैं कांग्रेस को से एक व्यक्तिगत अनुभव से सलाह दे रहा हूं, akhilesh yadav तब भी लिहाज कर लेते हैं। क्या बहन जी क्या तो ऐसा भी हो सकता है कि राहुल जी प्रियंका जी दोनों गेट पे खड़े हो, पंद्रह मिनट बाद गेट खुले। क्या समय तय होने के बाद जब तक एएनआई वगैरह सब नहीं आ जाए, कैमरे में शूट नहीं हो जाए, गेट पे खड़े हो, गेट बंद, फिर खुलता है गेट। रत्नाकर जी, उनको इससे मतलब नहीं कि आप राष्ट्रीय पार्टी हो या क्या हो, अंतरराष्ट्रीय ना। भाजपा ने उनसे भी निभा लिया था जब वाजपेयी जैसे बड़े नेता जिंदा थे तब। आप क्या करेंगे? विकल्प कहां है? और इस तर्क में भी जान नहीं है मित्र, मेरी बात मान लीजिए कि तीन महीने पहले हम कुछ कहे कि ये चोर है, ये चोर है, ये चोर है, तीन महीने बाद कहे हम सब साधु हैं, ये बात जनता स्वीकार नहीं करेगी। और आखिरी टिप्पणी करूंगा जिस ओर शायद किसी मित्र ने इशारा किया था, अठारह को याद रखिए रत्नाकर भाई, आप तीन राज्य जीत कर आए थे जो चुनाव में जा रहे हैं अभी, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान। आप हवा पर सवार थे, आपको लग रहा था देश की राजनीति हमारे हाथ में आ गई, हम केंद्रीय धुरी हो गए। क्या उन्नीस में क्या हुआ? आपने किसी का टेलीफोन ही नहीं उठाया, इनकमिंग कॉल ही बंद कर दी टेलीफोन में उस दौरान। ये जितने विपक्ष के नेता थे आपको ढूंढ रहे थे, आपने कहा no no I am not interested, no no, जीत गए हम, आ रहे हैं भाई उन्नीस में। क्या क्या हुआ? नहीं आए ना। इसी देश ने वोट किया। जिस राजस्थान ने अशोक जी को सरकार में बैठाला, उसने आपको एक सीट नहीं दी राज्य में। कुछ तो कारण रहा होगा, कोई तो वजह रही होगी ना मित्र। लोकतंत्र और धर्मनिरपेक्षता तो वहां भी थी। छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल आए, राजस्थान मध्य प्रदेश में भी कमलनाथ जी आए, वो सरकार नहीं चली, छोड़ो। लेकिन अंत में हुआ क्या? चार ही महीने बाद, तब भी चुनाव था पांच महीने बाद, टाइम टेबल भी सेम है मित्र। उसका कारण जब मैंने सोचने की कोशिश की राजनीति के एक विद्यार्थी के तौर पर, तो मेरी समझ में आई कि कांग्रेस अगर सबमिसिव मतलब विनम्र रही होती सहयोगियों के साथ तो उन्नीस में बेहतर परिणाम पाती। और एक आखिरी बात जिसका ध्यान रखना बहुत जरूरी है, बिहार में तेजस्वी यादव ने गठबंधन धर्म के लिए ही तो आपको ज्यादा सीटें दे दी, बाद में तेजस्वी और सीएम की कुर्सी के बीच में जो दूरी बनी वो उसका एकमात्र कारण ये रहा कि कांग्रेस को ज्यादा सीटें लड़ने को दे दी। आपका स्ट्राइक रेट बहुत पुअर था वहां। अगर वो सीटें आधी आपको दी होती, आधी तेजस्वी ने लड़नी होती, तो तेजस्वी मुख्यमंत्री होते अकेले। नहीं, ये गठबंधन का तत्व है, मर्म है, इसको सीखना समझना बहुत जरूरी है। धन्यवाद।